नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल आड़ एमपी गुंदर में दोस्तों आज के इस वीडियो में जानेंगे कॉमन दवाई जो की तागत का इंजक्शन भी बोला जाता और विटामिन का इंजक्शन भी बोला जाता वो कौन साब होते हैं उसमें क क्या क्या कॉमपोजिशन होते हैं और कैसे लिया जाता है कैसे पैसे को देना चाहिए आज के स्टूडियो में यही जानेंगे बिल्कुल आपना साधारन भासा में हिंदी लेंग्वेंज में जानने वाले तो उनसे पहले आप से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो क खुले चलते हैं वीडियो की टॉपिक की और दोस्तों यहां पर इंजेक्शन की ब्रांड नाम की बात करती है नीरो काइंड की नाम से आपको मेडिकल एस्टोर पे मिल जाता जो कि कुछ इस परकार से इसका टैबलेट फॉम और इंजेक्शन फॉम दोनों अवेलबल होता चलिए इनका इस्तमाल यूज जानते हैं यदि नियूरान कमजोर हो जाए तो इसका इस्तमाल किया जाता है जैसे कि कहीं भी आपको नस बगेरा में प्रोबलम होता है दोस्तों नस में जंजना हट होना दर्द होना फैरों में दर्द होना तो वहां पे इनका इस्तमाल किया दे सकते हैं वो ओडी दिया जाता है यानि की दिन में एक बार जो टैबलेट को दी जाती है पैसेंट के अकॉर्डिंग डॉक्टर के अकॉर्डिंग चलिए नेक्स दबाकी और बढ़ते हैं उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स इंजेक्शन जो आता है ने रोवियन फॉर्ट आरेप के नाम सी आपको मेडिकल एस्टोर पर मिल जाता है जो कि कुछ इस परकार से इसका इंजेक्शन फोर्माता है दोस्तों उसके बाद इनका इस्तिमाल की बात करें यह नहां हफते में एक बार पेसंट में दी जाती जो की विकनास हो गया नस में दर्द बगेरा हो गय कि आपको बहुत सच्टें में मिल जाता जो कि ये इंजेक्शन से नाम से जाना जाता जोको है इनका इस्तामाल की बात करें दोज की बातका तो यह इन्जेक्शन जो है ना साथ दिन एक बार पेसेंट को दी जाती है साथ दिन के अंदर आपको एक बार लगाना और दूसरा जो है साथ दिन का गेप लेके फिर से इंजेक्शन लगाना इसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता जोस्तों जैसे हाथ में दर्द वगेरा होना जन जनाट होना वहाँ पर डिपसेंसी होना भी टैमिन का अगर महाँ देते हैं पेसेंट में बहुत अच्छा इसका रिजल्ट होता आप यहां पर इनके साथ कोई भी एक एंटिवाटिक सजेस्ट करें चलिए नेक्स दबा की और बढ़ते हैं उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स दबाए का जो ब्रांड नाम होत उसके बाद जैसे पैरों में सुई चुबना यह कोमन होता है जो की पैसेंट में कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा जो की 40 से प्लस एज का होता है उसको पैर में जलन होता है जंजनाट होता है सुई की जैसे चुबता है तो वहाँ पे इस दबा का आप इस्तमाल कर सकते इसमें composition की बात करो तो पीरी का वैलिन उसके बाद टेप वैलिन इसमें उसके बाद मीको बलाविन यह तीनों का mixer इसमें composition होता है दोस्तों उसके बाद इनका डोज की बात करें तो यह पेसेंट के नाम से आपको यह medical store पर आसानी से मिल जाता है दोस्तों उसके बाद इनका इस्तमाल की बात करें यूज की बात करें तो इनका यूज जो किया जाता है ना blood की कमी है तो यानि शरीर में blood का कमी हो जाता आरवेसी डॉन हो जाता उसका पूर्ती है तो यह दवा दी जाती है अब देने का जो तडिका होता ना दोस्तों डोज की बात करें तो डोज जो है 0.5 mg यानि पर केजी हिसाब से आप दे सकते हैं जैसे कोई वेक्ती साट केजी का है ना तो उसको आप जो है की 0.5 से गुना करेंगे तो 30 mg हो जाएगा जो की आपको यह जो है ना आइवी इंफ्यूजन के साथ देना होता है जैसे आप यहां नॉर्मल सलाइन या आरेल के साथ आप इसको मिक्सर करके आइवी स्लोली इसमें जो की पैसेंड में जो की आप चड़ा सकते हैं चलिए नेक्स दबा की और बढ़ते हैं उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स दब देन की तरी करें तो यूज की बात करें तो इसका इस्तमाल होता है वी टामीन की सरीर में कमी हो जाने पर बिटामीन की पूरती है तो यह रही साथा है तो जो है ना यह बिटामीन का इंजेक्शन जो है कि पेसेंट में दिया जाता है उसके बाद डोज की बात करें और देनी की तरीका बात करें तो 5-10 ml जो है ना आप एक पेसेंट को जो है कि नॉर्मली 500 एनेस के साथ या आरेल के साथ मिला के सुलोली आप चड़ा सकते हैं होता है धनल जैसी ह toughest है पैन लड़ होता दोस्तोब्स इसके बाद इनका इस्तमाल की बाद करें की ट्नी पेन मसल्सवरागा की भाड़र्ध का तो वह जो है ना इससे कभर ही जाता है उसके बाद इनका डोज की बात करें तो आप मिक्सिमम सिंगल डोज दे सकते हैं पैसेंट को डेर सो एमजी तक दे सकते हैं लेकिन यह आपको जो है ना 75 में अवेलवल होता दोस्तों एक वा और जो आपका प्लेंड डोलोना आता हो आपको 25 में ही होता है उसके बाद इनका इस्तमाल की बात करे तो आप एक वाद दे रहा है न किसी पेसेंट को तो आप आई भी इनफ्यूजन भी दे सकते हैं अगर प्लें डोलोना तो वो कभी भी आप आई भी इनफ्यूजन और जो की आप आई यहीं दे उसको और आई भी कभी भी ना दे नहीं तो पैसेंट में आपको रियक्शन देखने को मिल सकता है चलिए नेक्स दबा की और बढ़ते हैं उसके बाद दोस्तों हमारा नेक्स दबा का जो नाम होता है पैरा सीटामोल होता जो कि कुछ इस परकार से आता है टैवलेट को कम करने है तो दी जाती है बुखार को कम करने है तो और बाड़ी इсть करने के लिए पैसेंट में दबा दी आतिया धैसेव कोई सीवार पैसेंट उसका अबुखार नहीं उतरता वहां पे जो है ना आइभी इंफ्यूजन यानि दी जाती है या दू है के लिए में आप हैं जैक्सन आता एंगर सकते हैं आइध नटिक्स होसक्ते हैं ओके आप लोगों की लिए आप अच्छे से समझ में आजा होगा आपका जो भी और आपको कॉस्चन कोमेंट वक्स में जरूर करें थैंक्स फौर वाचिंग